Hello everyone, welcome again in learn with Dhritiman. बच्चों, आज हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ का Part-2। हमने 40 नंबर के क्वेश्चन तक कर लिया था, हम स्टार्ट कर रहे हैं 41 से और आज हम बात करेंगे उत्तरी भारत के जो मैदान क्षेत्र है उसके बारे में आज जो क्वेश्चन हैं, ठीक है। तो चलिए बिना देरी के स्टार्ट करते हैं। 1947 के भारत विभाजन से पूर्व भारत के उत्तरी मैदान को किन दो नदियों के मैदान के रूप में प्रदर्शित किया जाता था, या फिर कहें 1947 का जो भारत विभाजन हुआ था उससे पूर्व जो भारत का उत्तरी मैदान था उनको किन दो नदियों के मैदान के रूप में कहा जाता था कि ये इन दो नदियों का मैदान है। ऐसी कौन सी नदियां थी? तो वो थी सिंधु और गंगा, यानी गंगा सिंधु नदी के मैदान कहा जाता था भारत के उत्तरी जो मैदान है उनको, ठीक है, 1947 से पूर्व। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, 1947 के भारत विभाजन के बाद भारत के उत्तरी मैदान को किन नदियों के मैदान के रूप में प्रदर्शित किया जाता है? किया जाता है यानी अब जो भारत का जो उत्तरी मैदान है उसको किस तौर पे शो किया जाता है, तो वो है सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र का मैदान। किसका कहा जाता है वो? सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र के मैदान के तौर पर परिभाषित किया जाता है भारत के उत्तरी मैदान को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का मैदान भौगोलिक रूप से किस प्रकार का आकार बनाता है? ये आपको पता होना चाहिए। देखिए अलग-अलग बुक्स में अलग-अलग दिया हुआ है तो कई जगह आप कंफ्यूज हो सकते हैं, तो इस बात का ध्यान रखिएगा कि यहाँ पर जब reet का मैटर हो या फिर कोई राजस्थान से संबंधित किसी भी एग्जाम्स का मैटर हो तो आपको स्टेट की जो बुक्स होती हैं, जो स्टेट की जो मेन बुक्स होती हैं, जो ट्वेल्थ तक की होती हैं, उन्हीं बुक्स में जो डाटा होता है वही मान्य होता है। तो यहाँ पर जो आकार दिया है वो ही फाइनल होगा। एनसीईआरटी में अलग दिया है या उसमें अलग दिया है वो मान्य नहीं होगा। यहाँ पर केवल और केवल जब राजस्थान की बात हो रही है तो केवल राजस्थान की बुक्स ही मान्य होंगी। तो ध्यान रखिएगा कि सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का मैदान का भौगोलिक आकार क्या है, वो है धनुषाकार रूप में है। ये किस आकार में है? ये धनुषाकार रूप में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का मैदान कितने लंबाई में फैला हुआ है? इसकी लंबाई कितनी है? सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का जो मैदान है वो कितनी लंबाई में फैला हुआ है? वो है 2400 किलोमीटर लंबाई में। देखिए आपको याद होगा हमारा हिमालय क्षेत्र था वो कितना लंबा था? 2400 किलोमीटर लंबा था। हमारा जो आपका जो बृहद हिमालय था उसकी लंबाई कितनी थी? वो भी 2400 किलोमीटर के लगभग थी। और ये जो सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र का मैदान है ये कितना लंबा है? ये भी 2400 किलोमीटर लंबा है। और इसकी जो चौड़ाई है इस ब्रह्म सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र के मैदान की जो कितनी है? 150 से 300 किलोमीटर चौड़ाई है इसकी। 150 से 300 किलोमीटर चौड़ाई इसकी मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, दोआब किसे कहते हैं? दोआब किसे कहा जाता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। दोआब बहुत बार आ चुका है ये ये क्वेश्चन, इसका आंसर है दो नदियों के मध्य जलोढ़ के जमाव से निर्मित मैदानी भूभाग। जलोढ़ क्या है? जलोढ़ मिट्टी है जो कि नदियों के द्वारा बहाकर लेकर आई जाती है, वो मिट्टी जलोढ़ मिट्टी है। तो दो नदियों के मध्य जब जलोढ़ मिट्टी का जमाव हो जाता है तो जो मैदान बनता है उस भूभाग को क्या कहा जाता है? दोआब कहा जाता है। उस मैदान को क्या कहा जाएगा? दोआब कहा जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के उत्तरी मैदान भाग में भारत के कौन से राज्य मुख्यतः आते हैं? भारत का जो उत्तरी मैदानी भाग है उसमें कौन कौन से राज्य मुख्यतः सम्मिलित हैं? तो देखिए, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल, ये सभी ऐसे प्रदेश हैं जहाँ पर उत्तरी मैदानी भाग का मुख्यतः हिस्सा है। पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, बिहार, झारखंड और पश्चिम बंगाल ऐसे क्षेत्र हैं जहाँ भारत का उत्तरी मैदानी भाग मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के उत्तरी मैदान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? भारत के उत्तरी मैदान को भौगोलिक आधार पर कितने भागों में बांटा गया है? तो देखिए, ये क्वेश्चन हम पुरानी छोटी क्लासेज में पढ़ चुके हैं और इस क्वेश्चन को दोबारा हम रिपीट कर रहे हैं, तो आपको निश्चित रूप से पता होना चाहिए। भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। इसके अतिरिक्त इस क्षेत्र में जो भारत का, देखिए एक बात आपको बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, जब आपसे पूछा जाए सतलज, गंगा, ब्रह्मपुत्र के मैदान को कितने भागों में बांटा गया है तो आपको ये चार भाग बताने हैं, भाबर, तराई, बांगर और खादर। लेकिन भारत के उत्तरी मैदान को जब बांटा गया है तो इनके अतिरिक्त किसमें है? राजस्थान का मरुस्थलीय क्षेत्र भारत के उत्तरी मैदान में आता है। लेकिन सामान्यतः क्वेश्चन क्या आता है? सामान्यतः क्वेश्चन केवल जो नदियों का मैदानी क्षेत्र है उन्हीं का भौगोलिक वर्गीकरण आता है। तो उसके तौर पर आपको भाबर, तराई, बांगर और खादर क्षेत्र के बारे में ही बताना होता है। तो टोटल मिला के आपके चार प्रकार हैं, भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश। लेकिन उत्तरी भारत के जो मैदानी क्षेत्र है उसमें शुष्क जो मरुस्थलीय प्रदेश भी सम्मिलित होता है। तो राजस्थान मरुस्थल मैदानी क्षेत्र भी इसी के अंतर्गत आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भाबर प्रदेश का भारत के किन क्षेत्रों में विस्तार है? भाबर प्रदेश का भारत के किन क्षेत्रों में विस्तार है? तो देखिए, भाबर प्रदेश की व्याख्या हम पहले भी कर चुके हैं, उसको परिभाषित कर चुके हैं छोटी क्लास में, तो आप निश्चित रूप से पुरानी क्लासेस को एक बार देख लीजिए अगर आपको याद नहीं है तो। शिवालिक के पर्वत पदीय क्षेत्र में सतलज नदी से तिस्ता नदी तक 8 से 16 किलोमीटर में ये फैला हुआ है। भाबर प्रदेश जो है, भाबर प्रदेश क्या है? भाबर प्रदेश जो आपके पर्वतीय क्षेत्र हैं, बिल्कुल ये देखिए शिवालिक के पर्वत पदीय, पर्वत पदीय, पर्वत पदीय का मतलब क्या हुआ? पर्वत के बिल्कुल निचले हिस्से में ये क्षेत्र है। शिवालिक कौन सी है? सबसे छोटी जो है आपके हिमालय क्षेत्र की सबसे छोटी वो पहाड़ियाँ हैं, है ना। और यहाँ पर पर्वत पदीय क्षेत्र में जब नदी पानी बहाकर लेकर आती है तो बिल्कुल उस क्षेत्र में अब क्या होगा, ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जो पर्वत के बिल्कुल जो आ, कंकर वाला भाग है, तो उस स्थिति में क्या होता है, नदियाँ ऊपरी तौर पर दिखाई नहीं देती हैं, वो भूमिगत हो जाती हैं। तो इन क्षेत्रों में क्या होता है, भूमिगत नदियाँ पाई जाती हैं सामान्य तौर पर भाबर प्रदेश में, है ना। और ये कहाँ से कहाँ तक, कौन सी नदियों के बीच है, सतलज नदी से तिस्ता नदी तक फैला हुआ है। ये शिवालिक के पर्वत पदीय क्षेत्र में है और इस ये कितना है, ये आठ से सोलह किलोमीटर चौड़ा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेशों में किस प्रदेश में सामान्यतः भूमिगत होकर नदियाँ प्रवाहित होती हैं? देखिए हमने अभी इसके बारे में बात भी की थी। भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेश में से किन प्रदेश में सामान्यतः भूमिगत होकर नदियाँ प्रवाहित होती हैं? तो कौन सी है वो क्षेत्र? वो आपका है भाबर क्षेत्र। भाबर क्षेत्र में मैंने बताया था पर्वत के बिल्कुल निचले हिस्से में होने की वजह से पत्थरों के नीचे पानी चला जाता है, तो भूगर्भीय दिखाई देता है, ऊपर तौर पे नहीं बहता है, तो वहां पर सामान्यतः भूमिगत जल पाया नहीं जाता है। वहाँ वो सॉरी वहां पे भूमिगत नदियां पाई जाती हैं। किस क्षेत्र में? भाबर क्षेत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भाबर, तराई, बांगर और खादर प्रदेशों में से किस प्रदेश में दलदली क्षेत्र पाए जाते हैं? आपको याद होगा जब हमने पिछली क्लास में इसको देखा था, किस क्षेत्र में पाए जाते हैं ये? ये तराई क्षेत्र में पाए जाते हैं। तराई प्रदेश जो होता है, तराई क्षेत्र जो होता है, उसमें दलदली क्षेत्र पाए जाते हैं। क्यों पाए जाते हैं? देखिए भाबर क्षेत्र के बिल्कुल पास होता है तराई क्षेत्र। भाबर में क्या होता है? भाबर में भूमिगत जल हो जाता है और ऊपर नहीं आता क्योंकि वहाँ कंकर वगैरह ज्यादा दिखाई देते हैं, क्योंकि बिल्कुल पर्वत के जो पैरों वाला हिस्सा है, बिल्कुल निचला जो हिस्सा है वो होता है वहाँ पे। जब भूमिगत जल, ये तराई क्षेत्र क्या होता है, निचला होता है, भाबर क्षेत्र से नीचे होता है, तो यहाँ पर क्या होता है, ये जो भूमिगत जल जो भाबर में भूमिगत हो गया था ये यहाँ पर बाहर आ जाता है, और बाहर आ जाता है तो इस स्थिति में यहाँ पर जब भूमि से बाहर आएगा तो यहाँ दलदली क्षेत्रों का निर्माण हो जाता है। यहाँ पर वन्य क्षेत्र भी बनते हैं और यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर दलदली क्षेत्र भी तराई क्षेत्र की विशेषता होती है। यहाँ पर ही दलदली क्षेत्र ज्यादा पाए जाते हैं। तो कौन से हैं दलदली क्षेत्र, कहाँ पाए जाएंगे? तराई प्रदेश में पाए जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, कांस व हाथी घास, ये कांस और हाथी ये क्या है? ये घास के प्रकार हैं। कांस व हाथी घास आदि भारत के उत्तरी मैदान में किस प्रदेश की विशेषता है? ये जो घास है कांस व हाथी घास, ये कहाँ पाई जाती हैं उत्तरी मैदान में? तो ये कहाँ पाई जाती हैं? तराई क्षेत्र में ही ये पाई जाती हैं, या दलदली क्षेत्र है उनके आसपास ही ये पाई जाती हैं कांस व हाथी घास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, तराई क्षेत्र कौन से विशाल वन्य जीव मुख्यतः पाए जाते हैं? तराई क्षेत्र में कौन से विशाल वन्य जीव मुख्यतः पाए जाते हैं? तो देखिए इन क्षेत्रों में सामान्यतः हाथी और गैंडे मिलते हैं। कौन कौन से हैं? हाथी और गैंडे जो हैं वो इन तराई क्षेत्र में ही सामान्यतः मिलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत के उत्तरी मैदान में प्राचीन तलछट से निर्मित क्षेत्र क्या कहा जाता है? भारत के उत्तरी मैदान में प्राचीन तलछट से निर्मित क्षेत्र क्या कहा जाता है? तो क्या कहा जाता है? वो कहलाता है बांगर क्षेत्र। देखिए, बांगर क्षेत्र को हम क्या कहते हैं? नवी प्राचीन जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र भी कहा जाता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे जो नदियाँ थी, पहले जलोढ़ मिट्टी लेके आई थी, जलोढ़ मिट्टियाँ लेके आई थी, वो जमा हो गए, वो ऊँचे क्षेत्र हो गए। अब वहाँ पर सामान्य तौर पर बाढ़ का पानी नहीं पहुँचता है। तो ऐसी स्थिति में क्या हो गया? अब नई जलोढ़ मिट्टी उसके ऊपर नहीं आती है। तो ऐसी स्थिति में क्या हो गया? ये क्या हो गया? प्राचीन तलछट का क्षेत्र हो गया या फिर प्राचीन जलोढ़ मिट्टी का क्षेत्र हो गया, बांगर क्षेत्र, है ना? ऐसा हमने पढ़ा भी था। और ये कहाँ पे है? यूपी के उत्तर पश्चिमी भाग में है और उत्तराखंड में विशेष तौर पर ये क्षेत्र पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नवीन तलछट व कांप से निर्मित भारत के मैदान को क्या कहा जाता है? नवीन तलछट व कांप से निर्मित भारत के मैदान को क्या कहा जाता है? तो हम जानते हैं जब नई जलोढ़ मिट्टी आती है, कहाँ आती है? जहाँ पर बार बार बाढ़ आती है, तो वो क्या अपने साथ पानी के साथ क्या मिट्टी लेके आती है और जमाव करती है, तो वैसा क्षेत्र क्या कहलाता है? खादर क्षेत्र कहलाता है। और ये सामान्यतः कहाँ पाया जाएगा? पूर्वी उत्तर प्रदेश में, झारखंड, बिहार और पश्चिम बंगाल क्षेत्र में ये सामान्यतः देखने को मिलता है। नवीन तलछट और कांप से निर्मित भारत के मैदान को क्या कहा जाएगा? खादर क्षेत्र कहा जाएगा। ये पूर्वी उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार और पश्चिम बंगाल में मिलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत में थार का मरुस्थलीय मैदान क्षेत्र का विस्तार कहाँ पर है? भारत में थार का मरुस्थलीय मैदानी जो क्षेत्र है उसका विस्तार कहाँ पर है? तो देखिए, अरावली पर्वतों के जो पश्चिम क्षेत्र है वहाँ से लेकर उत्तर पश्चिम में जो सिंधु के मैदान तक का जो क्षेत्र है वहाँ तक इस मरुस्थलीय मैदान का विस्तार है। अरावली पर्वतों के पश्चिम से लेकर उत्तर पश्चिम में सिंधु के मैदान तक ये फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थार का मरुस्थलीय क्षेत्र कितनी लंबाई में फैला हुआ है? थार का जो मरुस्थलीय क्षेत्र है वो कितनी लंबाई में फैला है? वो है साढ़े छह सौ किलोमीटर, यानी 650 किलोमीटर लंबाई में है। ढाई सौ से 300 किलोमीटर चौड़ा है, 250 से 300 किलोमीटर ये चौड़ा है और 150 से 380 मीटर ऊँचा क्षेत्र भी है, क्योंकि यहाँ पर टीले, स्तूप आदि पाए जाते हैं जो कि निर्मित होते रहते हैं, बिगड़ते रहते हैं। तो ये कहाँ पे है? ये मरुस्थलीय क्षेत्र की विशेषता भी है। तो ये कितने ऊंचाई पाए जाते हैं? डेढ़ सौ से 380 मीटर, याद रखिएगा ये मीटर में है, है ना। और बाकी दोनों यूनिट किसमें है? वो किलोमीटर्स में है। तो साढ़े छह सौ किलोमीटर लंबा और 250 से 300 किलोमीटर ये चौड़ा क्षेत्र है और इसमें 150 से 380 मीटर ऊंचाई सामान्य तौर पर पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, थार के मरुस्थलीय क्षेत्र में खारे पानी की झीलें कौन सी हैं? थार के मरुस्थलीय क्षेत्र में खारे पानी की झीलें मुख्यतः कौन सी हैं? तो मुख्यतः चार झीलें हैं, सांभर, लूणकरणसर, डीडवाना और पचपदरा। यहाँ पर नमक भी पैदा किया जाता है, है ना, नमक भी निकाला जाता है इन क्षेत्रों से। सांभर की झील, लूणकरणसर, डीडवाना और पचपदरा, ये वो झीलें हैं जो हमेशा बनी रहती हैं और इनसे क्या निकाला जाता है, नमक निकाला जाता है। ये खारे पानी की झीलें हैं जो थार के मरुस्थलीय क्षेत्र में पाई जाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सरस्वती नदी के अवशेष किन क्षेत्रों में मिलते हैं? सरस्वती नदी के अवशेष किन क्षेत्रों में मिलते हैं? तो देखिए ये भौगोलिक आधार पर क्वेश्चन है। जब आप हिस्ट्री में पढ़ते हैं तो इसके जवाब अलग होते हैं, लेकिन जब आप geography में पढ़ रहे हैं तो इसका आंसर कुछ अलग होते हैं। तो थार के मरुस्थलीय क्षेत्र में सरस्वती नदी के अवशेष पाए जाते हैं। थार के मरुस्थलीय क्षेत्र में सरस्वती नदी के अवशेष पाए जाते हैं। तो इसी के साथ आपका ये उत्तरी भारत के मैदान से संबंधित जितने भी क्वेश्चंस थे वो मैंने इसमें निकाले हैं और अब हम बाकी जो हिस्से हैं उनके बारे में भी अगले पार्ट में देखते हैं। तब तक के लिए बच्चों थैंक यू।